अंजली इस चकप में अपने डॉक्टर के पास गर्दवस्ता की दौरान क्या पदाद ज्यादा तर काना चाहिए। डॉक्टर कहते हैं मा को हर रोज विबिन प्रकार की बोजन और पॉश्टिक आहार काना चाहिए। जो गर्दवस्ता के दौरान उसके लिए और बच्चे के लिए अच्छा है। वे कास पदार्थ होते हैं जिनमें फोलेट, लोहा और कैल्शिम होता है। फोलेट किस में होता है? यह अंजली जानना चाहती है। डौक्टर कहते हैं फोलेट मस्तिश के लिए और बच्चे के तंत्र का तंत्र के विकास के लिए अवश्यक है। फोलेट हरी पत्तेदार सबजियां जैसे पालक, मेती, चौलाई और बद्वा इन खास पदार्थों में बड़ी मात्रा में मिलता है। इन में फोलेट बड़ी मात्रा में मौजूद है। यह भी सुनिक्षित करें कि आप उन्हें पकाने के पहले और खाने के पहले अच्छी तरह से धोले। क्यूंकि गर्दवती महिलाओं को गर्दवस्ता के दौरान रक्त की अपूर्टी कम होती है। और उन्हें अपने बच्चे में भी रग्त कोशिकाओं के गटन का भी समर्तन करना चाहिए। इसलिए घर्दवती के बोजन में लोहा सामागरी को बढ़ाना चाहिए। यानि आयरन कंटेंट को भी बढ़ाना चाहिए। लोहा पतेदार यानि लीफी वेजटिबल्स में अच्छी मात्रा में पाया जाता है। बादाम भी लोहा और कैल्जिम का एक अच्छा सोर्स है। गर्दवस्दा के दौरान विटमिन B6 एक महतवपून पौशक तत्व है। विटमिन B6 आलू, खेला आधी में पाया जाता है। केला मौनिंग सिखनेस से सहायक होता है। यह विटमिन B6 सेरिटनन के उत्पादन में मदद करता है। जो अच्छे मूड में मदद करता है। यानि मा को कुश रखता है। आमला, निम्बू, संत्रा और मौसम भी इन सब में विटमिन C का मात्रा जादा होता है। और इन से शरीर को बिमारियों से लड़ने की ताकत मिलती है। जिंक भी प्रतिरक्षा यानि इम्म्यूनिटी बढ़ाने के लिए अवशक होता है। और यह सभी बीजों और अन्य अनाज में पाया जाता है। कैल्शियम गर्दवस्ता के दौरान अवश्यक और महत्वपूर कनीज है। दूद और हरी पत्तेदार सबजियों में कैल्शियम का मात्रा अच्छी तरह होता है। शिशू के हड़ियों और दांटों के उचित विकास के लिए कैल्शियम की अवश्यक्ता होती है। अंडा कोलन का एक बड़ा स्थोत्र यानि सोर्स है और प्रोटीन का भी एक अच्छा सोर्स है। डाल जैसे मूंग की डाल, चना, राजमा, हर हर, मसूर और साथ में अंकुरत डालें यानि स्प्राउटेड मूंग यह सब भी खाना चाहिए। इनमें प्रोटीन का मात्रा जादा होता है। इसके साथ जवार, बाजरा, गेहू, रागी इन सब में फाइबर का भी मात्रा होता है जो आपके पाचन को काम करने में मदद कर सकता है और कबज से भी दूर रखता है। इन सब को भी आप अच्छी मात्रा में खाना चाहिए। बहुत सारे रंगीन सबजियां जैसे लाल, पीले और नारंगी रंग के सबजियां और फल जैसे गाजर, टमाटर, सीता, फल, आम यह सब आपके बढ़ते बच्चे के लिए सभी पोशक तत्वों के को प्रदान करने में मदद करता है। और सबसे महत्वपूर्ण गद्वती महिलाओं को हमेशा हाइड्रेट रखनी चाहिए। प्रती दिन तीन लीटर यानी आठ से दस गलास पानी पीने की कोशिश करें। यह पानी शरीर में उर्जा रखता है और कब्च को रोगता है और शरीर से विशक पदार्तों को निकालने में मदद करता है। मदेट टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर टैप करना न भूले ताकि हमारे नए वीडियोज आपको सबसे पहले मिलें।